हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? चलिए आज हम बनाते हैं एक ऐसी रेसिपी जो आपके लिए बहुत ही हेल्दी है, बहुत ही पौष्टिक है और ये सभी को खानी चाहिए। आप सुबह सुबह अगर इसका सेवन करते हैं तो ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो इस रेसिपी को बनाना भी बहुत आसान है और आप इसे जिस तरह से मैं बना के दे रही हूँ, अगर इस तरह से बनाएँगे तो कोई भी बच्चे इसको खाने से मना नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए आपको कुछ ज़्यादा मेहनत मशक्क़त नहीं करनी है, बिल्कुल सिंपल सा तरीका है जिसे बनाने का। तो आज मैं आपको बस वही तरीका बताने वाली हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके को देखते हैं कि आखिर ये कैसे बनता है और बच्चों को अगर आप ये रेसिपी देंगे तो ये उनकी सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं इसे बनाने। Hello friends, welcome back to my channel TRIKUTVAISHNAVIKITCHEN। आज मैं आपके लिए एक ऐसी हेल्दी और पौष्टिक रेसिपी लेकर के आई हूँ जो आप सभी को बनानी भी चाहिए और अपने बच्चों को और परिवार के सभी सदस्यों को बनाकर देना चाहिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, मैंने भीगे हुए मूंग और चने लिए हैं। अगर आप इसे अंकुरित कर लेते हैं तो ये और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं आपके लिए। मैं यहाँ पर इनको एक घंटे, दो घंटे या सिर्फ पाँच घंटे के लिए भिगो के रखा है मैंने और उसके बाद में मैंने इसको इस तरह से एक बर्तन के अंदर दोनों को मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद में मैंने इसके अंदर पानी डाल करके इसको हल्की सी स्टीम लगाई है। स्टीम लगाने से ये होगा फ्रेंड्स, आपको इसको बना करके देने में आसानी रहेगी। दूसरा ये कि बच्चे जो कच्चा इसको खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसको हल्का सा स्टीम लगा दीजिए आप, या फिर आप इसको फ्राई करने में ही मसालों के साथ डाल दीजिए। तो ये दोनों तरीके हैं जिसमें आप इसको पौष्टिक बना सकते हैं। अगर आप मसाले के साथ इसको डालेंगे तो ये और भी हेल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने टमाटर, हरी मिर्च और धनिया बारीक कट कर लिया है और अगर आप इसमें प्याज भी डालना चाहते हैं तो आप इसमें प्याज डाल सकते हैं और अगर प्याज नहीं खाते हैं तो आप उसे स्किप कर दीजिए। मैं आज जिनके लिए बना रही हूँ वो प्याज नहीं खाते हैं, इसीलिए मैंने इसमें प्याज नहीं डाला है। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, उसके अंदर मैंने एक छोटा चम्मच ऑयल का डाल दिया है और ऑयल इतना ही लीजिए कि आपको वो नुकसान नहीं करे, इसलिए मैंने इसमें बहुत कम मात्रा में ऑयल का यूज़ किया है और इसीलिए ताकि ये हेल्दी बना। तो यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है ऑयल और जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। थोड़ा सा उस जीरे को हम तड़कने देंगे, फिर हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच राई। इसे तड़कने के बाद में हमने इसमें हरी मिर्च और शिमला मिर्च कट करके रखी थी, वो डाल देंगे। पहले शिमला मिर्च को डाल दीजिए, फिर आप हरी मिर्च जो आपने कट करके रखी है उसे भी डाल सकते हैं, दोनों साथ भी डाल सकते हैं। और जैसे ही वो दोनों पक जाएगी उसके बाद में हमें इसके अंदर दूसरे सम इंग्रेडिएंट्स डालने हैं। तो पहले मैं इसमें डाल देती हूँ थोड़ा सा टमाटर जो हमने कट करके रखा था। अब इसे भी आप पकने दीजिए और जैसे ही टमाटर हल्का सा पक जाएगा इसमें, तब आप इसके अंदर डाल दीजिए कुछ मसाले जो आप इसमें खाना पसंद करते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये धीरे धीरे पक चुके हैं मसाले। टमाटर तो मैंने इसमें डाल दिया है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, हल्दी पाउडर चौथाई चम्मच और लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ा सा पकाना है ताकि ये पक जाए और थोड़ा सा गैस का फ्लेम लो रखिए ताकि मसाले जले नहीं। वैसे तो हमने इसमें टमाटर डाल दिया है तो पानी की आवश्यकता नहीं रहेगी। टमाटर में मॉइस्चर है, उससे मसाले जलेंगे भी नहीं। और जैसे ही मसाले पक जाते हैं, हल्का सा ऑयल ऊपर आने लग जाएगा तो उसके बाद में आपने जो बॉईल करे हुए चने और मूंग रख रखे हैं, आप उसे इसमें डाल दीजिए। और उसके बाद में आप इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और मिक्स करने के बाद में आप इसमें थोड़ी सी स्टीम लगा लीजिए, यानी कि कुछ देर इसको पका लीजिए। और जब सारे मसाले पक जाएँगे, सब मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँगे, तब आप देखिए ये बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी लगेगा। इसे कोई भी खाना पसंद नहीं करता है, वो भी खाएगा। तो इस तरह से इसको थोड़ा सा हमने पका लिया है और यहाँ पर भी आपको गैस का फ्लेम थोड़ा लो रखना है, लो फ्लेम पर ही या मीडियम फ्लेम पर ही आपको इसको पकाना है। जैसे ही ये पक जाएगा, आप देखिए थोड़ा सा इसके अंदर जो पानी है, मॉइस्चर है, वो ख़त्म हो जाएगा और मॉइस्चर ख़त्म होने के बाद में ये बिल्कुल सूखी सूखी और ड्राई सी हो जाएगी। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये पक भी चुके अच्छे से, टमाटर, हरी मिर्च सब बहुत अच्छे से नज़र आ रहे हैं क्योंकि हमने इसको ज़्यादा नहीं पकाया है, सिर्फ हल्का सा फ्राई किया है। अब चलिए फ्रेंड्स, ये तो बन चुका है, तो चलिए इसको सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ लिया एक प्लेट और उसके अंदर मैंने इसको इस तरह से सर्व किया है। गर्मा गर्म आप इसे दे सकते हैं नाश्ते के अंदर। अगर मॉर्निंग टाइम में आप ये बच्चों को भी देते हैं तो उनके लिए भी बहुत ही हेल्दी होता है। आप इसे हरे धनिए से इस तरह से गार्निश कर दीजिए और फ्रेंड्स, हमारा ये हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनकर के रेडी है। तो आप इसे कभी भी बनाइए, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, क्योंकि ये बहुत ही पौष्टिक है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं ताकि वे लंच में इसको खा लें, तो ये काफ़ी उनके लिए हेल्दी रहेगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह का नाश्ता आप ज़रूर बना करके ट्राई करिए और मुझे कमेंट भी करिए कि आपको इस तरह की रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप इसे अंकुरित करके फिर बनाते हैं तो ये आपके लिए और आपके परिवार के सभी सदस्यों के लिए बहुत ही हेल्दी होगा। और हेल्दी खाना खिलाइए, खाइए और मस्त रहिए। तो फ्रेंड्स, कमेंट भी करिए।